Hey everyone, welcome back to my another helpful video. तो चलो बनाते हैं एक बहुत ही शानदार सा ग्लास इफेक्ट का केक। सबसे पहले मैंने ये छः इंच के टिन में मैदे से केक बेक कर लिया है। किस तरह से मैदे से हम स्क्रैच से घर पर बहुत आसानी से स्पॉन्ज बना सकते हैं, वनीला स्पॉन्ज है वो ऑलरेडी मैं वीडियो शेयर कर चुकी हूँ, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगा। और देखिए कितना सॉफ्ट एंड स्पॉन्जी है ये, और ये मार्केट के प्रीमिक्स से भी बहुत अच्छा केक बेस बना है। ना तो ये ऊपर से चिपचिपा है और ना ही ये बहुत ज़्यादा हार्ड बना है, ये बहुत ही सॉफ्ट है। इनफैक्ट मैं आपको लेयर कट करके दिखाती हूँ, ये परफेक्टली जालीदार केक बना है, खाने में बहुत ही हल्का है। तो अगर आप भी homebaker हैं या फिर आप घर में अपने आप केक बेक करते हैं घर के लिए, बर्थडेज के लिए, एनिवर्सरीज के लिए, तो ये एक बेस्ट ऑप्शन है। आप वीडियो ज़रूर देखिएगा, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा कि घर पे आपको इजीली मैदे से केक कैसे बेक करना है। अब सबसे पहले मैंने एक लेयर लिया और उसके बाद उसको सिंपल नॉर्मल पानी से हम सोक करेंगे और उसके बाद हम क्रीम इस पे डालेंगे। क्रीम कितना और कैसे बीट करना है इसका वीडियो में मैं ऑलरेडी शेयर कर चुकी हूँ, आप वो भी देख सकते हैं। किस मौसम में क्रीम को किस तरह से हैंडल करना है वो सारे टिप्स एंड ट्रिक्स मैंने उस वीडियो में आपके साथ क्लियर किए हैं। तो इस तरह से एक लेयर डाला हमने, क्रीम का अच्छे से अप्लाई कर दिया, उसके बाद साइड से फिनिश कर दिया। मैं यहाँ पे ये बना रही हूँ पाइनएप्पल फ्लेवर का केक। जो हम वनीला स्पॉन्ज बनाते हैं उसके साथ पाइनएप्पल, स्ट्रॉबेरी, इस तरह के जो भी हमारे क्रशेज होते हैं वो जाते हैं। तो आप इसके साथ कोई भी फ्लेवर ऐड कर सकते हो, इवन आप इसको चॉकलेट की तरह भी बना सकते हो। चॉकलेट स्पॉन्ज का वीडियो भी ऑलरेडी मैं शेयर कर चुकी हूँ। तो चलिए अब जो सबसे ऊपर का लेयर होता है उसको हम सेकेंड लेयर पे रखते हैं उल्टा करके, और पहले सबसे पहले हम इसके साइड के कॉर्नर्स को सील कर देंगे। सील करने से क्या होता है कि एक तो केक को हाइट बहुत अच्छा मिलता है, दूसरा जब हम लेयर्स कट करते हैं तो क्रीम और स्पॉन्ज का लेयर बहुत प्रॉपर दिखता है। तो इस तरह से हमने ये पूरी तरह से इसका जो साइड की वॉल्स है पूरी तरह से सील कर दिया और इसके बाद अब ऊपर फिर से मैं पानी से इसको सोक कर दूंगी, फिर से हम क्रीम अप्लाई करेंगे, क्रश डालेंगे और इसी तरह हम अगली लेयर भी रख देंगे। तो मैंने ये क्रम कोट कर लिया तीनों लेयर्स के साथ, उसके बाद आधे घंटे के लिए फ्रिज में रख दिया और उसके बाद फाइनल फिनिश भी कर दी। अब इसके बाद जो हम करने वाले हैं आज एक बहुत ही इजी डेकोरेशन मेथड, वो है ग्लास इफेक्ट। मैंने लिया है neutral gel दो चम्मच, उसमें ऐड किया है आधी चम्मच पानी। अगर आपको लगता है कि पानी की ज़रूरत है, बहुत ज़्यादा थिक है तो डालिएगा, नहीं तो ऐसे भी चलेगा। उसके बाद मैं ऐड कर रही हूँ कुछ कलर के ड्रॉप्स, ये हैं yellow colour, gel colour use करना है यहाँ पे।
यहाँ पे आ, मैं अपनी मर्ज़ी से येलो डाल रही हूँ, रेड डाल रही हूँ और मैं थोड़े से इसमें दो ड्रॉप ही ग्रीन के ऐड करूँगी। मतलब आपने देखा कि मैंने ज़्यादा जो इफेक्ट दिया है वो येलो का दिया है, येलो के पाँच छः ड्रॉप्स डाल दिए, रेड के दो डाले और ग्रीन के भी दो। इसके बाद जब कलर को अब जब आपस में मिक्स होता है तो कलर कॉम्बिनेशन बहुत ज़्यादा अच्छा रहता है। जब भी आप ग्लास इफेक्ट का केक बनाएं जो लाइट कलर है वो ज़्यादा डालें और डार्क को कम डालें और इस तरह से पैलेट नाइफ को घुमा दीजिए। देखिए कितने अच्छा कॉम्बिनेशन बन गया। और साइड से हमने जो हमारी ये ड्रिपिंग हो रही है उसको भी कवर करेंगे और अपने केक को जो मैंने उसको साइड में लाइंस आ रही थी वो ख़राब नहीं होनी चाहिए, बहुत हल्के हाथ से हम पैलेट नाइफ से उसको कंप्लीट कवर कर देंगे। अब स्टार नोज़ल के साथ हम बॉर्डर बना लेंगे। बहुत ही सिंपल डिज़ाइन है बट बहुत अट्रैक्टिव लगता है। तो अगर आप एक homebaker हैं और आप या फिर आप बिगनर हैं और आप केक अभी अभी नया नया बनाना सीख रहे हैं तो आपके लिए इस तरह के इजी डिज़ाइंस बहुत अच्छे रहते हैं, कस्टमर्स को बहुत पसंद आते हैं, काफ़ी अच्छा लुक भी देते हैं और काफ़ी फिनिश बहुत अच्छी आती है। तो आप अपनी मर्ज़ी के कोई भी मनचाहे कलर्स इसमें ऐड कर सकते हो। अब मैंने उसी नोज़ल के साथ इसमें दो ऊपर स्वर्ल्स बना दिए और दो चेरीज रख दिए। लग रहा है ना बढ़िया ग्लास इफेक्ट के साथ। तो ये एक बहुत ही बिगनर फ्रेंडली मेथड है केक को डेकोरेट करने का। अब थोड़े से सिल्वर बॉल्स मैं इसके ऊपर सजा दूंगी। तो मेरा आज का pineapple cake बनकर रेडी है और बनाया भी हमने स्क्रैच के साथ है, कोई हमने प्रीमिक्स यूज़ नहीं किया है। तो कैसा लगा आपको ये इजी सिंपल सा मेथड ज़रूर बताइएगा। अच्छा लगा है तो बने रहिए मेरे चैनल पे और भी इसी तरह के टिप्स एंड ट्रिक्स देखने के लिए। चलिए फिर मिलती हूँ, बाय बाय।